Hello everyone, welcome to Tashu Academy banking and law. IBPS ने RRB law officer scale two का नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दिया है और यहाँ पर आपको ये वीडियो है लास्ट डेट का, यानी आज है 27 जून, तो आज लास्ट डेट है अप्लाई करने के लिए। तो जिन्होंने इस फॉर्म को अप्लाई नहीं किया हो वो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ हम इस वीडियो में देखेंगे पूरा नोटिफिकेशन कि नोटिफिकेशन में हमारा पेपर पैटर्न क्या है, मेनली वही देखेंगे। बाकी लोगों ने, अधिकतर लोगों ने इस फॉर्म को भर दिया होगा। तो बस लास्ट डेट है, जो बचे हैं या जिन्हें इस फॉर्म के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं थी वो इस फॉर्म को ज़रूर भरें। तो आप लोग के लिए जो सबसे पहली बात है कि नोटिफिकेशन आप लोग पूरा पढ़ें और उसमें हर एक चीज़ ज़रूर पढ़ें कि उसमें क्या आपके जो ये फॉर्म का है क्या क्या उसमें बताया गया है। और एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट वो ये है कि आरआरबी स्केल वन का जो फॉर्म है और RRB scale two scale two के लिए एलिजिबल हैं, तो सिर्फ आप RRB law officer scale two का ही फॉर्म फिल करें, आरआरबी स्केल वन का फॉर्म ना फिल करें। अगर आप दोनों में से दोनों फॉर्म फिल करते हैं तो सिर्फ आपके एक एडमिट कार्ड आएगा जो आप लास्ट फॉर्म फिल करेंगे। तो काफ़ी स्टूडेंट ये गलती करते हैं जिसे उनको जो है एग्ज़ाम में देने को नहीं मिलता, एडमिट कार्ड उनका रिलीज़ नहीं होता है, लास्ट जो फॉर्म वो फिल करते हैं तो वही उनका एडमिट कार्ड रिलीज होता है। तो ये एक चीज़ ये है जो ध्यानपूर्वक आप लोगों ने सुन लिया होगा और ये गलती आप लोगों ने नहीं की होगी। अगर किसी ने ऐसी गलती की है तो ये लास्ट डेट का रिमाइंडर है आपका, तो आप फिर से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जो फॉर्म आप लास्ट में अप्लाई करेंगे वो आपका रिकग्नाइज़ किया जाएगा और उसी के आधार पे वो एडमिट कार्ड रिलीज़ किया जाएगा। तो जिन्होंने दोनों फॉर्म भर, भरा है तो वो अभी भी एप्लीकेशन फॉर्म जो है फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आईबीपीएस ऊपर सबसे पहले लिखा हुआ है, जहाँ पे इंस्टीट्यूट ऑफ बैंकिंग एग्ज़ाम कराती है जो ग्रामीण बैंक का है। और ये कितने एग्ज़ाम कराती है तो यहाँ पे आप देख लीजिए, मल्टीपर्पज़ है, असिस्टेंट जो होता है क्लर्क होता है, ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़, और स्केल वन का होता है, स्केल टू का होता है, स्केल थ्री का होता है। ये तीन एग्ज़ाम जो है आरआरबी के द्वारा ग्रामीण बैंक का कराया जाता है। और भी एग्ज़ाम जो है आईबीपीएस कंडक्ट कराती है, scale one law officer scale उनका भी कराती है और जो नेशनलाइज बैंक है उनके भी कराती है। तो यहाँ पे सिर्फ हम लास्ट डेट है, मैं बार बार रहा हूँ लास्ट डेट है, जिन्होंने फिल किया उन्होंने सही कर लिया फॉर्म को, वो आज फॉर्म। यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि कौन कौन से आरआरबीज के बैंक हैं जो इस एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट। यहाँ पर भी आप लोग फटाफट देख लीजिएगा कौन कौन से बैंक हैं और किस स्टेट के हैं। तो यहाँ पर टोटल फोर्टी है अप्रॉक्स, फोर्टी थ्री ही है टोटल। तो यहाँ पे जो जो बैंक हैं जिनके स्टेट में है वो अपना देख लीजिए, उस हिसाब से अपना प्रेफरेंस भी आप दीजिएगा। अगर प्रेफरेंस आपने अच्छा खासा लगा दिया है तो ठीक है, नहीं कमेंट में करके आप बताइएगा तो प्रेफरेंस का वीडियो मैं आपको तुरंत प्रोवाइड कर दूंगा, या आप लिंक में जो है कमेंट करिएगा तो वहाँ पे भी मैं आपको प्रोवाइड कर सकता हूँ। तो यहाँ पे कुछ बैंक हैं जो पार्टिसिपेट किए हैं इसमें, आप इसके नाम पढ़ लीजिएगा। तो जो इम्पोर्टेंट है बस लास्ट डेट रिमाइंडर का वीडियो है, तो मैंने कहा आपको बस थोड़ा सा बता दिया जाए। दूसरे पे है लिया होगा, यहाँ पे एज जो है लॉ से स्केल टू की अगर हम बात करते हैं तो ट्वेंटी वन ईयर से लेकर थर्टी टू मैनेजर लिखा हुआ चाहिए। और जो रिजर्वेशन कैटेगरी के हैं तो यहाँ पर देख लीजिए उनको छूट दी जा रही है, जैसे एस सी एस टी हैं तो यहाँ पे चीज़ों को आप लोग देख लीजिए। जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है RRB law officer scale two के लिए वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ law officer degree from a recognise university in law और its equivalent with a minimum fifty percent marks आपके लॉ में होने चाहिए, चाहे वो फाइव ईयर हो या थ्री ईयर हो। उसके साथ ही साथ आपका दो साल का एडवोकेट का एक्सपीरियंस होना चाहिए, अनुभव होना चाहिए, यानी आपका जो डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन है आपके स्टेट बार का, उस डेट से आज तक की डेट जब इनका नोटिफिकेशन आया है उस डेट तक आपका दो साल लगभग एडवोकेसी का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। या आप किसी बैंक में as a scale one law officer या किसी प्राइवेट बैंक में लॉ ऑफिसर का अगर आपने दो साल काम किया है तो वो भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। कहने का मतलब दो साल एडवोकेसी का या दो साल लॉ ऑफिसर किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में या किसी प्राइवेट बैंक में भी अगर आपने काम किया है तो इस फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं। तो ये हो गया था एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। अगर कोई डाउट है आपको तो कमेंट में करिएगा, आपको वहाँ पे इसका आंसर दे दिया जाएगा। फ़ी आप देख लीजिए, फ़ी क्या है, स्केल वन टू थ्री के लिए बराबर फ़ी है। जितने भी कैटेगरी के हैं S C S T P W D को छोड़कर S T S C S T P W D का वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ है। बाकी और जितने कैटेगरी बिलोंग करते हैं general O B C E W S, उनका सबका आठ सौ पचास रुपये फॉर्म रखा गया है। तो ये फॉर्म का हो गया। अब हम देखेंगे पेपर पैटर्न जो हमारा लॉ ऑफिसर स्केल टू का है, मेनली वही हम देखेंगे। ये है हमारा पेपर पैटर्न और इसमें कोई चेंजेस नहीं है, जैसे स्पेशल कैडर का है, ये स्केल टू का देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, पहले पे प्रोफेशनल नॉलेज, दूसरे पे रीजनिंग, तीसरे पे फाइनेंशियल अवेयरनेस और चौथे पाँचवें पे आपको दिया गया है इंग्लिश लैंग्वेज और हिंदी लैंग्वेज। ये भी काफ़ी कन्फ्यूजन है तो मैं क्या मैं।
पेपर इंग्लिश में कर रहा हूँ, क्या मैं हिंदी लैंग्वेज को ऑप्ट कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकते हैं। दूसरी चीज़ें हैं, हम सारे पेपर हिंदी में दे रहे हैं, क्या इंग्लिश लैंग्वेज ऑप्ट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, कोई डाउट नहीं है, आप बिल्कुल कर सकते हैं। सबके नंबर ऑफ क्वेश्चन फोर्टी फोर्टी हैं और पाँचवें पे कंप्यूटर नॉलेज और छठे पे quantitative aptitude and data interpretation. तो ये सबके चालीस चालीस हैं, टोटल टू फोर्टी यानी दो सौ चालीस नंबर क्वेश्चन होंगे और मैक्सिमम मार्क होगा टू हंड्रेड का। दो घंटे तीस मिनट आपको टाइम दिए जाएंगे। तो ये है आपका पेपर पैटर्न, ध्यान से इसको देख लीजिए। अगर यहाँ पर कोई डाउट आती है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट दी गई है, जिसमें आज लास्ट डेट है। आपको पता है कि फॉर्म जो भरा जाएगा आपका सिर्फ और सिर्फ सत्ताईस जून दो हज़ार बाईस तक भरा जाएगा, ठीक है। यानी सत्ताईस जून आज है और आज लास्ट डेट है। आज रात के बारह बजे तक आप फॉर्म को भर सकते हैं। जिनको पता नहीं था कि ऐसा कुछ फॉर्म होता है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारे law officer scale II का होगा, ये ऑनलाइन एग्जाम मेंस सिंगल जो लिखा हुआ है, आप यहाँ पे देख लीजिए, सितंबर अक्टूबर दो हज़ार बाईस में टेंटेटिव बताया गया, डेट नहीं दी गई है। तो मानकर चलिए कि सितंबर जो ट्वेंटी फाइव सितंबर है, ये नोटिफिकेशन जब इनका पहला जनवरी में आया था तो उसमें इन्होंने मेंशन कर दिया था कि पच्चीस सितंबर को हम एग्ज़ाम कराएंगे। तो पॉसिबिलिटी है कि पच्चीस सितंबर को एग्ज़ाम हो जाएगा। और बाकी और भी जो स्केल वन और ऑफिस असिस्टेंट का तो उनके सारी डेट दी गई हुई है। इसके बाद जो अगली न्यूज़ ये है कि कौन-कौन से बैंक में वैकेंसी है, तो यहाँ पर पूरी एक लिस्ट है, आप देख सकते हैं। इस बार टोटल एटीन वैकेंसी आई हुई है। कुछ बैंकों ने नॉट रिपोर्ट किया, यानी उन्होंने वैकेंसी को रिपोर्ट नहीं किया है, तो कुछ वैकेंसी बढ़ने के हमेशा चांसेस होते हैं, तो कुछ ना कुछ तो वैकेंसी इंक्रीज़ होती हुई है। अभी टोटल है आपकी अट्ठारह वैकेंसी और किस किस बैंक में है यहाँ पे सब लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। पॉज करके आप देख लीजिएगा किस बैंक में कितनी वैकेंसी है। तो टोटल एटीन है, ये इंपॉर्टेंट है। तो बाकी बस इतनी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी इस नोटिफिकेशन में। अगर आपको कुछ चीज़ें नहीं आती हैं, नहीं पता है, वैसे सब कुछ आपको पता ही है, तो आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तो यहाँ पर ये बैंक का हो गया। और वैसे ये वीडियो नोटिफिकेशन का है, बट ये लास्ट डेट रिमाइंडर का है। जिन्होंने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है वो भर सकते हैं। जिन्होंने स्केल वन या law officer scale II दोनों भरा है, अगर लास्ट में उन्होंने स्केल वन भरा है तो फिर से आप स्केल टू के लिए अप्लाई कर सकते हैं। या जिन्हें कुछ नहीं वैकेंसी आती है वो अगर आज वीडियो देख रहे हैं तो वो भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली है। अगर आपको कुछ इसमें डाउट होता है या कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट में करके पूछ सकते हैं। करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। God bless you all. Thank you for watching.